Hello students, welcome to the session. I am Ishwar Biswas, a passionate biology lecturer. I hope कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपने घर वालों का भी ध्यान रख रहे होंगे, ऐसी मैं उम्मीद रखता हूं आप लोगों से, क्योंकि आप बहुत ही अच्छे इंसान हो ऐसा मैं समझता हूं। हम्म, अब सुनो भाई, फिलहाल अपने लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले एक डाउट आया था, वो डाउट मैं आपको क्लियर कर देता हूं। देखिए भाई, कल हम डिस्कशन कर रहे थे ऑटोट्रॉफिक NUTRITION की। कल हम डिस्कशन कर रहे थे ऑटोट्रॉफिक NUTRITION की। मैंने आपको बताया था कि ऑटोट्रॉफिक NUTRITION से मेरा सीधा मतलब फोटोसिंथेसिस से है, अकॉर्डिंग टू योर सिलेबस, ठीक है ना। मैंने आपको ये भी बताया था कि ऑटोट्रॉफिक NUTRITION दो तरह का होता है, फोटो ऑटोट्रॉफ और कीमो ऑटोट्रॉफ। आपके सिलेबस में फोटो ऑटोट्रॉफ के बारे में जिक्र किया हुआ है। अब फोटोसिंथेसिस आपको पता है, फोटोसिंथेसिस एक तरह की रिएक्शन होती है, और अगर आपको फोटोसिंथेसिस की रिएक्शन के बारे में नहीं पता है तो चलो मैं लिख देता हूं, ठीक है। रिएक्शन क्या थी इसकी? Six C O two plus six H two O. After that reaction, ठीक है, after that reaction C six H twelve O six plus six O two, ठीक है। मतलब कि देखो होता क्या है फोटोसिंथेसिस में, ये इनऑर्गेनिक जो कंपाउंड है, ये इनऑर्गेनिक कंपाउंड है, ये भी इनऑर्गेनिक है, ठीक है, ये भी इनऑर्गेनिक है। इनऑर्गेनिक चीजों से ऑर्गेनिक चीजें बन रही है। यहाँ पे पहचानेंगे कैसे कि ये इनऑर्गेनिक है और ये ऑर्गेनिक है? देखिए ऑर्गेनिक चीजों में मैंने आपको बताया था पहले भी लेक्चर्स में कि ऑर्गेनिक में कार्बन के साथ हाइड्रोजन की प्रेजेंस देखने को मिलेगी और इनऑर्गेनिक में कार्बन के साथ हमें हाइड्रोजन देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो कार्बन के साथ हाइड्रोजन अगर हमें देखने को मिलता है तो उसको हम बोलते हैं हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो ऑर्गेनिक सबस्टांस कैसे होते हैं? हाइड्रोकार्बन ही होते हैं और ये हाइड्रोकार्बन्स नहीं होते हैं। हम्म, तो फोटोसिंथेसिस की एक डेफिनेशन ये बन जाती है कि इसमें कन्वर्जन होता है इनऑर्गेनिक चीजों का, इनऑर्गेनिक चीजें मतलब इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स का ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में। किसकी हेल्प से होता है ये भी आपको बता देना है। ये होता है एक तो लाइट की प्रेजेंस में और क्लोरोफिल की वजह से, ठीक है। क्लोरोफिल मैंने आपको बताया था क्लोरोफिल कहाँ मिलता है, क्लोरोफिल क्लोरोप्लास्ट के अंदर मिलता है, ठीक है। अच्छा, और क्लोरोप्लास्ट के बारे में मैंने आपसे कहा था कि आप लेक्चर देख लीजिएगा। हम्म, अच्छा जी, सुनिए अब ध्यान से। एक डेफिनेशन इसकी ये भी बन जाती है कि लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना। देखिए बच्चों यहाँ पे दो डेफिनेशन मैंने आपको बता दी है फोटोसिंथेसिस की, है ना, आप लिख के आ सकते हो कोई भी, लेकिन आपको पता दोनों ही होनी चाहिए, क्योंकि पता नहीं सामने वाला कब कैसा क्वेश्चन आपसे पूछ ले। तो एक डेफिनेशन तो ये बन जाती है कि लाइट एनर्जी से, ठीक है ना, लाइट एनर्जी से कौन सी एनर्जी बन रही है, केमिकल एनर्जी बन रही है। लाइट एनर्जी से केमिकल एनर्जी की जो सिंथेसिस है इसको भी फोटोसिंथेसिस बोल सकते हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पे मैंने अभी बताया आपको इनऑर्गेनिक सबस्टांस से ये कैसी रिएक्शन है जिसमें इनऑर्गेनिक सबस्टांस से क्या बनाया जाता है, ऑर्गेनिक सबस्टांस बनाए जाते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाए जाते हैं। In the presence of light, light के लिए मैंने एच न्यू लिखा है, आपको पता होना चाहिए एच न्यू क्यों लिखते हैं लाइट के लिए, कल मैंने बताया था। लाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में, ठीक है। अच्छा, दो डेफिनेशन हो गई। तीसरी डेफिनेशन देखो, जो बच्चों वाले डेफिनेशन वो क्या है, आ, बस प्रोडक्शन होता है फूड का, ठीक है, प्रोडक्शन होता है किसका, फूड का, production of food in the presence of sunlight, in the presence of sunlight, in the presence of sunlight, है ना, बाय प्लांट्स या फिर ऑटोट्रॉफ्स आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है, कुछ। तो ये तीन डेफिनेशन है, और जो साइंटिफिक डेफिनेशन है वो ऊपर वाली दो हैं, और नीचे वाली डेफिनेशन बच्चों वाली है। और आप देख लेना टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से आपको जो डेफिनेशन अच्छी लगे आप उसको लिख लीजिएगा, ठीक है। फिलहाल फोटोसिंथेसिस एक ऐसी रिएक्शन है जिसके अंदर दो स्टेप्स हमें देखने को मिलते हैं, जो कि पहला स्टेप था वो था लाइट रिएक्शन था। वो कौन सा स्टेप था, लाइट रिएक्शन था। लाइट रिएक्शन में क्या होता है, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर होती है, याद है ना। कोई भी आपसे पूछेगा भाई लाइट रिएक्शन में होता क्या है, तो बता देना है लाइट रिएक्शन में क्या होता है, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर होती है। स्प्लिटिंग समझते हो ना, स्प्लिटिंग मतलब लिख देता हूं splitting of water. Light reaction में क्या होता है, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर। अच्छा, अगर आपको लग रहा है कि टाइम वेस्ट हो रहा है हमारा, तो देखिए आप क्या कर सकते हो, आप वीडियो को स्किप कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि सर हमें तो ये आता है, क्यों दोबारा से बता रहे हो, डाउट आया था इसलिए मैं दोबारा से बता रहा हूँ, क्या पता किसी का भला हो जाए। अब देखो लाइट रिएक्शन में क्या होता है, स्प्लिटिंग। स्प्लिटिंग मतलब होता है टूटना, पानी का टूटना। तो पानी देखो टूटता किस फॉर्म में, पानी टूटता है हाफ ओ टू प्लस दो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, ठीक है ना, इसमें टूटता है। मेनली इन्हीं से हमें मतलब होता है, इलेक्ट्रॉन का कोई ऐसा खास रोल नहीं है। इलेक्ट्रॉन बस आप बड़ी क्लास में पढ़ोगे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम वगैरह वगैरह, अभी मैं डिस्कशन करूंगा तो आप और ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। फिलहाल ये समझ लो बस कि स्प्लिटिंग ऑफ वाटर होती है बस, स्प्लिटिंग ऑफ वाटर होती है बस, ठीक है ना, लाइट रिएक्शन में। इसके बाद सेकंड जो रिएक्शन है इसके अंदर जो हमें देखने को मिलती है वो होती है डार्क रिएक्शन।
ठीक है भाई, सेकंड रिएक्शन कौन सी है? डार्क रिएक्शन है। डार्क रिएक्शन में क्या होता है? डार्क रिएक्शन में क्या होता है, सुनिए ध्यान से। डार्क रिएक्शन में शुगर की प्रोडक्शन होती है। क्या होता है? Sugar production, sugar production and, अरे भाई प्रोडक्शन कैसे लिख दिया ये, लिख देता हूं मैं, तरीके से लिख देता हूं, कोई बात नहीं। हम्म, शुगर प्रोडक्शन। तो बच्चों आपसे कोई भी पूछे इनके बारे में कि लाइट रिएक्शन में क्या होता है, आपको बता देना यहाँ पे स्प्लिटिंग ऑफ वाटर होती है। डार्क रिएक्शन में कोई पूछे तो क्या होता है बता देना, शुगर का प्रोडक्शन होता है। एक क्वेश्चन और अराइज होता है कि लाइट रिएक्शन को लाइट रिएक्शन क्यों बोलते हैं और डार्क रिएक्शन को डार्क रिएक्शन क्यों बोलते हैं। ये ज्ञान मैं आप लोगों को अभी देना चाहूंगा, ठीक है। तो सुनिए, लाइट रिएक्शन को लाइट रिएक्शन इसीलिए बोलते हैं क्योंकि ये डिपेंड करती है लाइट पर, डिपेंड्स ऑन लाइट। इस रिएक्शन को कराने के लिए लाइट की प्रेजेंस होना बहुत ज्यादा जरूरी बन जाता है, ठीक है। और डार्क रिएक्शन जो होती है वो इंडिपेंडेंट होती है लाइट पर, इज इंडिपेंडेंट ऑफ लाइट। अब क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि लाइट रिएक्शन जो है वो तो चलो लाइट की प्रेजेंस में होता है, क्या डार्क रिएक्शन का ये मतलब है कि ये लाइट की एब्सेंस में होगी? ठीक है ना, कि जब लाइट एब्सेंट होगी तभी ये रिएक्शन हो पाएगी, और जब, अ, लाइट प्रेजेंट होगी तब ये रिएक्शन नहीं हो पाएगी। इस तरह के क्वेश्चन CBSE में एसर्शन रीजन टाइप में पूछे जा सकते हैं। तो आपको क्या करना है, लाइट का क्योंकि, अ, सॉरी डार्क रिएक्शन का कोई लेना देना ही नहीं है लाइट से, डार्क रिएक्शन का जब कोई लेना देना ही नहीं है लाइट से, तो लाइट प्रेजेंट हो या सॉरी लाइट प्रेजेंट हो या एब्सेंट हो, हमें कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। तो डार्क रिएक्शन लाइट की प्रेजेंस में भी हो सकती है, याद रखिएगा। और जो डार्क रिएक्शन, सॉरी क्लियर करते हैं, लाइट रिएक्शन जो है वो लाइट की प्रेजेंस में होगी और डार्क रिएक्शन जो है वो लाइट की प्रेजेंस में भी हो सकती है, ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है। फिलहाल आगे चलते हैं और मैं अपने टॉपिक को अब स्टार्ट करता हूं, ठीक है। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है heterotrophic nutrition. हम्म, heterotrophic nutrition क्या होता है वो हमें आज पढ़ना है, तो स्टार्ट करते हैं। पहले मैं ये सेटिंग कर लेता हूँ कुछ।
हाँ जी, HETEROTROPHIC NUTRITION क्या होता है मैंने आपको बता रखा है कि जहाँ जो लिविंग बॉडी है वो किसी दूसरी लिविंग बॉडी के ऊपर डिपेंड करे फॉर देयर फूड, उसी को हम बोलेंगे HETEROTROPHIC NUTRITION। NUTRITION क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। अब मैं स्टार्ट करता हूँ लेक्चर को बिना टाइम वेस्ट करे। देखिए भाई, इसके बारे में जानने से पहले NCERT की एक लाइन है वो हम जान लेते हैं, ठीक है। एज इट इज मैंने NCERT की लाइन लिखी हुई है। The form of nutrition differs depending on the type of availability of food material as well as how it is obtained by the organism and what is the nutritive apparatus used by the organism. देखिए भाई, जो फॉर्म है ना NUTRITION की, NUTRITION की जो अलग-अलग फॉर्म हम देखते हैं, वो जो अलग-अलग फॉर्म है वो किस पे डिपेंड करती है। एक तो टाइप, कि किस टाइप का फूड मटेरियल है और फूड मटेरियल अवेलेबल किस फॉर्म में हमें मिल रहा है। एक तो उसकी अवेलेबिलिटी और उसका टाइप, इन दोनों चीजों पर क्या डिपेंड करेगा, NUTRITION की फॉर्म। तो NUTRITION फॉर्म दो चीजों पर डिपेंड करने की बात हुई है यहाँ पे, एक तो फूड का टाइप और एक फूड की अवेलेबिलिटी, ठीक है। और साथ ही साथ और चीजों पर डिपेंड करता है कि how it is obtained by the origin, किसको हम लेते किस तरह से ऑरिजिन से, और what is the nutritive apparatus used by oxygen, और किस तरह से वो उस NUTRITION को अपने अंदर लेने के बाद उसको पचाता कैसे है। मतलब कि आपने रोटी ले ली, चलो आपने रोटी, मतलब आपके सामने मैंने, अ, देखो गेहूँ फसल है, ठीक है, फसल है, गेहूँ की फसल है, गेहूँ की फसल से आपने गेहूँ अनाज ले लिया, अनाज से आपने रोटी बना दी, ठीक है, तो ये हो गई अवेलेबिलिटी, हमें फूड किस फॉर्म में अवेलेबल हो रहा है, ठीक है, वो आपने बना दिया, फूड बना दिया। अब इसके बाद आप इसको अपने शरीर के अंदर डालने के बाद कैसे इसके अंदर से नरिशमेंट अपनी बॉडी में ले पाओगे, इस रोटी को अपने अंदर डालने के बाद कैसे आप इससे नरिशमेंट ले पाओगे, वो होता है न्यूट्रिटिव एपरेटस, कि आप क्या न्यूट्रिटिव एपरेटस यूज करते हो। अब NCERT की लाइन ना बहुत हार्ड होती है, बहुत सारे स्कूल्स में एस चाँद वगैरह चला के इजी लैंग्वेज में आपके सामने पेश कर दिया जाता है, लेकिन मैं आपको हार्ड लैंग्वेज से प्रैक्टिस करा रहा हूँ, उसको सिंप्लीफाई करके आपको पता होना चाहिए। वर्क हार्ड प्ले हार्ड, ठीक है जी, आगे चलते हैं। हाँ जी, अब आगे बात करते हैं, मैं इस चीज को और सिंप्लीफाई वे में आपके सामने पेश करना चाहूँगा। देखिए, जैसे कि अगर फूड का सोर्स है, ठीक है, फूड का सोर्स अलग-अलग हो सकता है। एक तो आपका स्टेशनरी सोर्स हो सकता है, स्टेशनरी मतलब जो मूव ना करे, स्टेशनरी मतलब जो मूव नहीं करते हैं, जिनके अंदर मोशन नहीं होती है।
ठीक है, तो फूड का सोर्स स्टेशनरी भी हो सकता है, जैसे कि ग्रासेस हैं, घास है, घास एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं करती है, लेकिन ये जो घास है, ये जो ग्रास है, ये किसी के लिए फूड सोर्स का काम कर रही है, ठीक है। ऐसे ही फूड सोर्स मोबाइल भी हो सकता है। मोबाइल का मतलब, मोबाइल का मतलब सेल फोन नहीं, ठीक है, मोबाइल का मतलब सेल फोन नहीं, मोबाइल का मतलब क्या होता है, मोबाइल का मतलब मूवेबल, जो क्या कर सके, मूव कर सके, जिसके अंदर मोशन हो, ठीक है। एग्जाम्पल जैसे कि डियर, ये जो हिरन है, ये किसी के लिए तो फूड सोर्स होंगे, हम तो वेजिटेरियन हैं, लेकिन कुछ ह्यूमन नॉन वेज भी होते हैं। ह्यूमन की बात नहीं कर रहा हूं मैं, लेकिन जो डियर को खाते हैं, जैसे कि लॉइन है, ग्रास को कौन खाता है, काउ। ग्रास को कौन ईट करता है, काउ। डियर को कौन ईट करता है, लॉइन, ठीक है। अब ये जो फूड के सोर्स के मैंने टाइप बताए यहाँ पे, एक तो स्टेशनरी और एक मोबाइल, ठीक है, इनकी वजह से मैं आपको बात क्या बताना चाह रहा हूँ, ये ही डिसाइड करता है कि हम फूड को एक्सेस कैसे करें, ठीक है। ये NCERT की ही लाइन है जो मैंने आपके सामने सिंप्लीफाई वे में शो करी है यहाँ पे। देखिए मैं दोबारा बताता हूँ, फूड सोर्स दो तरह से मिल सकता है, तो स्टेशनरी या फिर मोबाइल, ठीक है। एग्जाम्पल मैंने बता दिया बीच में, ये ही डिसाइड करेगा कि हम फूड को एक्सेस कैसे करें, उस तक पहुंचे कैसे। तो, तो अगर मैं बात करूं लॉइन के लिए, तो लॉइन को अगर डियर तक पहुंचना है, मतलब अपने फूड तक पहुंचना है, लॉइन को अगर अपने फूड तक पहुंचना है तो उसको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी ना, है ना, बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, उसको एक्सेस करने में दिक्कतें आएंगी। जबकि अगर लॉइन अगर घास खाता तो घास खाने में उसको ज्यादा दिक्कतें नहीं आती, उसको तो पहले से ही मिल जाती घास जमीन पे, ठीक है। तो ये बेसिक इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ और कुछ नहीं है, यहाँ से कोई क्वेश्चन क्वेश्चन ज्यादा फंसेंगे नहीं, बस मैं इंटरेस्ट क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद आगे बात करते हैं। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे स्ट्रेटजीज कि कौन कौन सी स्ट्रेटजीज हम अपनाते हैं, ठीक है, फूड को अपने अंदर लेने के लिए। तो देखिए मैंने आपको टाइप्स ऑफ HETEROTROPHIC NUTRITION बताए थे, आपको बस बताना है, आप वीडियो पॉज करके बता सकते हो बीच में कि ये किस तरह का मोड ऑफ NUTRITION होगा। जैसे कि, जैसे कि पहले मैं बात कर रहा हूं कि हम ब्रेक डाउन कर रहे हैं फूड का outside of body and then absorb, मतलब कि कोई भी मान लो कोई डेड बॉडी पड़ी है, ठीक है, कोई भी डेड बॉडी पड़ी है और इस डेड बॉडी को किसी को खाना है तो वो पहले इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ रहा है, एकदम पचा रहा है, सिंपल फॉर्म में इसको मिट्टी में मिला दे रहा है और फिर इसको एब्जॉर्ब कर रहा है। तो ये कौन सी फॉर्म का NUTRITION होगा? आपके पास तीन सेकंड इसका जवाब देने के लिए। हम्म, तो ये है मैंने आपको बताया था सेप्रोफाइटिक मोड ऑफ NUTRITION, ठीक है, मैंने लिखा नहीं यहाँ पे, ये है सेप्रोफाइट, ठीक है, ये मैंने आपको सेप्रोफाइट्स बता दिए थे कौन से होते हैं सेप्रोफाइट्स। एग्जाम्पल आप यहाँ देख सकते हैं, बताएँगे थोड़ी देर में। हाँ जी, दूसरा है take in the whole material. अब ये होल बॉडी को ईट करते हैं, ठीक है, इसको तोड़ करके बॉडी के अंदर, जैसे कि खाया थोड़ा सा बॉडी के अंदर यहाँ तोड़ा और फिर अंदर लिया, तो ये कौन सा मोड ऑफ NUTRITION हो सकता है, ये भी मैं आपके सामने डिस्कस कर चुका हूँ। तो ये है, बताइए, तीन सेकंड है, ये है होलोजोइक, ठीक है, होलोजोइक। इसी के बाद अब एक और NUTRITION है जो कि NUTRITION को डिरीव करता है प्लांट से या एनिमल से बिना उनको मारे, मतलब दूसरे की बॉडी के ऊपर रहेगा, ठीक है, बिना इसको मारे इससे नरिशमेंट लेता रहेगा, लेता रहेगा। तो इस तरह के NUTRITION को हम क्या बोलते थे, मैंने आपको बताया था पैरासाइटिक, ठीक है, पैरासाइट, ठीक है, कोई बात नहीं, आप या तो मेरी पुरानी वीडियो में से डायरेक्ट डेफिनेशन याद कर लीजिए, नहीं तो ये जो लाइन्स है NCERT की लाइन्स है, उसको मैंने सिंप्लीफाई वे में आपके सामने पेश किया है। एग्जांपल्स की बात करें तो देखिए, इसका एग्जांपल है फंजाई, यीस्ट और मशरूम, इसका एग्जांपल है ह्यूमन, काउ और लॉइन, और इसका एग्जांपल है कसकटा जिसको अमर बेल बोलते हैं, टिक्स, लिस, लाइस सॉरी, और लीचेस और टेप वॉर्म, ठीक है, ये सब इसके अंदर आ जाएँगे। इसके बाद बात करते हैं और फर्दर NUTRITION IN AMOEBA। बस दो टॉपिक और पढ़ने हैं इस वीडियो में हमें, इस लेक्चर में हमें, एक तो NUTRITION IN AMOEBA और NUTRITION IN PARAMECIUM। बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्वेश्चन फंसता है एग्जाम में, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, इंपॉर्टेंट है। तो सुनिए भाई, सबसे पहले बात करते हैं, देखो Amoeba तो सिंगल सेल्ड है, तो यहाँ पे मैंने NCERT की ही लाइन यूज करी है, मैंने सभी लाइंस NCERT से ही यूज करी है, ठीक है ना। तो जो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होते हैं वो जो फूड, वो फूड को अपनी पूरी एंटायर बॉडी सरफेस से ले सकते हैं। जैसे कि कोई भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, इसके पास अगर फूड होगा, चाहे ये इस सरफेस इस पॉइंट से टच हो रहा हो, इस पॉइंट से इस पॉइंट, मतलब पूरी बॉडी सरफेस से, पूरी बॉडी सरफेस से ये इस फूड को अपने अंदर ले सकता है। अब लेता कैसे है, यही तो कॉन्सेप्ट है, यही तो हमें जानना है। उसको जानने से पहले इस लाइन को और पढ़ लेते हैं। लेकिन देखो ये लाइन भी NCERT में लिखी हुई है, लेकिन जैसे जैसे कॉम्प्लेक्सिटी ऑर्गेनिज्म की बढ़ती जाती है, उनके अंदर अलग-अलग पार्ट स्पेशलाइज काम करने लग जाते हैं, ठीक है। मतलब कि ये बस सिंपल सी बात है, आप खुद बताइए यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं या मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं?
ठीक है, मैं बताता हूँ, आपको पता है, अच्छी बात है, मेरी भी सुन लीजिए। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म सिंपल होते हैं, ठीक है, और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म कॉम्प्लेक्स होते हैं, ठीक है। अब जैसे ही हम सिंपल से कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है, ऑर्गेनिज्म के अंदर, आपने डाइवर्सिटी नाम का चैप्टर पढ़ा होगा तो आई थिंक आप मेरे इन टर्म्स को समझ पा रहे होंगे। नाइन्थ क्लास में डाइवर्सिटी नाम का चैप्टर था। तो सबसे सिंपल किंगडम कौन सा था? मोनेरा किंगडम सबसे ज्यादा सिंपल था, और सबसे ज्यादा जो एडवांस किंगडम है वो है एनिमल किंगडम, एनिमल, ठीक है। तो जैसे आप मोनेरा से एनिमल किंगडम की तरफ बढ़ेंगे तो आपको इनके डाइजेस्टिव सिस्टम में ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती हुई दिखाई देगी। इनका डाइजेस्टिव सिस्टम ज्यादा ही क्या होता जाएगा, कॉम्प्लेक्स होता जाएगा। और कॉम्प्लेक्स होने से मतलब है इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसके अंदर स्पेशलाइजेशन आता जाएगा। क्या आता जाएगा? स्पेशलाइजेशन। अब सर ये स्पेशलाइजेशन क्या होता है ये बता दीजिए। स्पेशलाइजेशन का मतलब होता है जैसे कि अगर मुझे खाने को पीसना है तो उसके लिए मेरे पास एक स्पेशल ऑर्गन माउथ है, माउथ, माउथ के अंदर टीथ है, है ना, टीथ है माउथ के अंदर। और अगर मुझे इसके प्रोटीन को, सॉरी, सिर्फ ग्लूकोज को पचाना है तो उसके लिए मेरे पास स्पेशल कार्बोहाइड्रेट को पचाने वाले एंजाइम है मेरे शरीर में, ठीक है। तो स्पेशल स्पेशल ऑर्गन है मेरी बॉडी में अलग-अलग फंक्शन करने के लिए, ठीक है, अलग-अलग फंक्शन करने के लिए। अगर मुझे शरीर के अंदर से वेस्ट को भी बाहर निकालना है तो उसके लिए भी स्पेशल ऑर्गन है। खैर, हायर ऑर्गेनिज्म में कैसे कैसे आपका ये NUTRITION होता है ये चीज मैं आपको पढ़ाऊँगा कल के लेक्चर में, जब मैं डिस्कशन करूँगा NUTRITION IN HUMAN BEINGS। फिलहाल मैं यहाँ बात कर रहा हूँ NUTRITION IN AMOEBA, और Amoeba क्या है, यूनिसेलुलर है, एक सिंपल ऑर्गेनिज्म है। तो या तो आप इसको ऐसे समझ लीजिए कि मैं आज के लेक्चर में आपको पढ़ा रहा हूँ NUTRITION IN SIMPLE ORGANISMS, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। मैं इसको रेज कर रहा हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। 3 2 एंड 1। हाँ जी, आई होप आपको ये दोनों लाइन समझ में आ गई हैं। अब आगे बात करते हैं। हाँ जी, देखिए Amoeba के अंदर कैसे कैसे होता है वो देख लीजिए। Amoeba जो फूड को अपने बॉडी के अंदर लेता है वो एक टेम्पररी फिंगर लाइक एक्सटेंशन, इस टेम्पररी फिंगर लाइक एक्सटेंशन को हम बोलते हैं सूडोपोडिया। इसको क्या बोलते हैं? सूडोपोडिया बोलते हैं, ठीक है ना। टेम्पररी है मतलब कुछ ही समय के लिए है।
तो Amoeba जो फूड को अपनी बॉडी के अंदर लेता है वो एक फिंगर लाइक एक्सटेंशन, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो इस जगह पर, यहाँ पे आपको फिंगर लाइक एक्सटेंशन दिख रही है, ठीक है, उसकी मदद से ये लेता है। हम्म, और फिर कुछ टाइम के बाद आप देखेंगे ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन फ्यूज हो रही है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ ये फ्यूज हो रही हैं। और जैसे ही ये फ्यूज होती हैं, ठीक है, पहले फूड पार्टिकल है, इसके दोनों तरफ क्या आया, Amoeba का सूडोपोडिया आया, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ठीक है, और फिर ये दोनों मेम्ब्रेन क्या हो गई, फ्यूज हो गई। फ्यूज हो जाएंगी तो अंदर क्या फॉर्म हो जाएगा, वैक्यूल फॉर्म हो जाएगा, और इस वैक्यूल को हम नाम देते हैं फूड वैक्यूल, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद आगे बात करते हैं। हम्म, फ्यूज हो जाता है और क्या फॉर्म कर देता है, एक फूड वैक्यूल फॉर्म कर देता है। और जैसे ही फूड वैक्यूल फॉर्म हो गया, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि इसने फूड पार्टिकल को अपनी बॉडी के अंदर क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। अब एब्जॉर्ब करने के बाद देखिए मैं यहाँ लिख देता हूं, एब्जॉर्प्शन की प्रोसेस के बाद, ठीक है, एब्जॉर्प्शन की प्रोसेस के बाद एक प्रोसेस चलेगी इसके अंदर जिसको बोलेंगे एसिमिलेशन। एसिमिलेशन, एसिमिलेशन प्रोसेस में क्या होगा, सुनिए ध्यान से। अब इस फूड वैक्यूल से ये इन न्यूट्रिएंट को अपनी बॉडी के अंदर लेगा, एक्सेप्ट करेगा। मैं इस चीज को डायग्राम की मदद से एकदम डिटेल में आपको समझाता हूँ। देखिए भाई, आप ये तो मान चुके हैं कि फूड वैक्यूल बन चुका है Amoeba के अंदर, ठीक है। मान चलो ये Amoeba की सेल है, मैं यहाँ पे सर्कुलर सेल ले रहा हूँ, ठीक है। हालांकि सर्कुलर होता नहीं है, Amoeba की जो रियल शेप है वो कोई शेप ही नहीं है। Amoeba, Amoeba एक एसिमेट्रिक ऑर्गेनिज्म होता है। कैसा होता है, एसिमेट्रिक। एसिमेट्रिक वो होते हैं जिनकी बॉडी की कोई सिमेट्री नहीं होती है, पता नहीं क्या ही शेप दें हम उसे, ठीक है। अब मान चलो ये बन गया है यहाँ पे फूड वैक्यूल। क्या बन गया है, फूड वैक्यूल यहाँ पर बन चुका है, ठीक है। फूड वैक्यूल बनने के बाद यहाँ पे जो ये फूड है अब ये डाइजेस्ट किया जाएगा। ये फूड क्या किया जाएगा, डाइजेस्ट किया जाएगा। डाइजेस्ट करने का मतलब ये इसके अंदर क्या होगा, अब ये जो फूड है इसका वो अब सिंपल सबस्टांसेस में कन्वर्ट हो जाएगा। आपको बता दूं डाइजेशन का मतलब क्या होता है। आपसे कोई पूछ ले कि डाइजेशन की डेफिनेशन बताइए मुझे क्या होगी, तो देखिए डाइजेशन का मतलब होता है the conversion of complex food material into simple absorbable form, simple absorbable, ठीक है ना। मतलब उतना सिंपल बना दो इसे कि उसको अब क्या कर सके, Amoeba की सेल एब्जॉर्ब कर सके। क्या कर सके, एब्जॉर्ब कर सके अपने शरीर के अंदर। तो देखो पहला स्टेप क्या था, फूड वैक्यूल बना, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया। इसके बाद क्या हुआ, इसको डाइजेस्ट किया गया है और डाइजेस्ट करने के बाद फिर क्या हुआ है, साइटोप्लाज्म में साइटोप्लाज्म ने क्या कर लिया, इसको एब्जॉर्ब कर लिया। अच्छा, अब यहाँ प्रोसेस कौन सी चली होगी इसके एब्जॉर्प्शन में? मैंने आपको पढ़ा रखा है, जो मूवमेंट होता है किसी भी फूड पार्टिकल का या किसी भी अदर पार्टिकल का अपनी हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जो मूवमेंट होती है, उस मूवमेंट को हम डिफ्यूजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिफ्यूजन बोलते हैं, ठीक है। तो कोई भी आपसे पूछे कि बताओ कि कैसे Amoeba ने इस फूड वैक्यूल के अंदर जो ये डाइजेस्टेड फूड है इसको एब्जॉर्ब कौन सी प्रोसेस से किया, तो इसको एब्जॉर्ब करने के लिए कौन सी प्रोसेस का यूज किया उसने? डिफ्यूजन का यूज किया, ठीक है ना, याद रखिएगा कौन सी प्रोसेस यूज की, डिफ्यूजन, ठीक है। तो डिफ्यूजन की मदद से इसने इसको एब्जॉर्ब कर लिया है। अब एब्जॉर्ब करने के बाद कुछ इस वैक्यूल के अंदर क्या बचेगा, कुछ मैं ब्लैक इंक ले लेता हूँ, हाँ जी। एब्जॉर्ब करने के बाद इस Amoeba की सेल के अंदर क्या बचेगा, Amoeba की सेल के अंदर अब कुछ अनडाइजेस्टेड फूड बच जाएगा, ठीक है। क्या बचेगा, कुछ अनडाइजेस्टेड फूड बचेगा। हम्म, अब मैंने अनडाइजेस्टेड फूड यहाँ दिखा दिया, मान चलो ये क्या बच गया, अनडाइजेस्टेड फूड बच गया। यहाँ पे ये क्या हो गया, कुछ अनडाइजेस्टेड फूड, ठीक है ना। यहाँ पे क्या बच गया, अनडाइजेस्टेड फूड बच गया। अब इस अनडाइजेस्टेड फूड को ये अपनी बॉडी से बाहर निकालेगा। बॉडी से बाहर कैसे निकालेगा, सुनिए भाई ध्यान से, मैं बताता हूँ कैसे निकालेगा, ठीक है, मैं बता देता हूँ। बॉडी से बाहर निकालेगा, वापस से इसी तरह से ये एक एक्सटेंशन बनाएगा और यहाँ से ये फूड फिर बाहर निकल जाएगा। अब आपको अगर मैं बताऊं बहुत ही सिंपल प्रोसेस कि सेल के अंदर कुछ भी चीज अंदर आने की प्रोसेस को हम बोलते हैं एंडोसाइटोसिस। ये मैंने नाइन्थ क्लास की वीडियोस में बता रखा है, अगर मन कर रहा हो तो देख लीजिए कि एंडोसाइटोसिस क्या होता है और एक्सोसाइटोसिस क्या होता है। अपनी सेल के अंदर से कुछ भी बाहर निकालने की प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्सोसाइटोसिस, ठीक है। तो Amoeba ने जो ये फूड अपनी बॉडी के अंदर लिया है, ऑब्वियस सी बात है फूड वैक्यूल की मदद से लिया, फिर डिफ्यूजन हुआ, फिर पचाया इसको, ठीक है, सॉरी फूड को अपने अंदर लिया फूड वैक्यूल की फॉर्म में, उसके बाद क्या हुआ, इसको फूड को पचाया, फूड को पचाने के बाद इन न्यूट्रिएंट्स को अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब कर लिया। कौन सी प्रोसेस से, डिफ्यूजन की प्रोसेस से, ठीक है। डिफ्यूजन की प्रोसेस से ये अपनी हायर कंसंट्रेशन से कहाँ पहुंच गए, लोअर कंसंट्रेशन मतलब साइटोप्लाज्म में पहुंच गए, ठीक है। साइटोप्लाज्म में पहुंचने के बाद अब जो अनडाइजेस्टेड फूड यहाँ पे बच रहा है, जो फूड पचा नहीं है, उसको उसने अपने शरीर से बाहर निकाल दिया। और अपने शरीर से बाहर निकाला कौन सी प्रोसेस से, एक्सोसाइटोसिस की प्रोसेस से। मेरे लेक्चर को ध्यान से सुनिएगा, सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। हाँ जी, इसके बाद अब देखो एक और क्वेश्चन आता है कि इस प्रोसेस को बोलते क्या है, अपनी बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट को एब्जॉर्ब करने की प्रोसेस को क्या बोलते हैं। जैसे कि इसने जो भी अब फूड को सिंपल वे में, अ, कन्वर्ट किया है, फिर इसको अपनी बॉडी में जो एब्जॉर्ब इसने किया है, क्या किया है, एब्जॉर्ब किया है, कौन सी प्रोसेस है, डिफ्यूजन से।
तो आपसे पूछ सकते हैं कि इन न्यूट्रिएंट्स को बॉडी के अंदर टिश्यूज तक या फिर सेल तक या अपनी बॉडी के कोने कोने तक एब्जॉर्ब करने की प्रोसेस को क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं एसिमिलेशन। उस प्रोसेस क्या बोलते हैं हम? एसिमिलेशन, ठीक है ना। एसिमिलेशन क्या होता है? एब्जॉर्ब करना इन न्यूट्रिएंट्स को अपनी बॉडी के अंदर। अब Amoeba तो सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, इसने इसको अपने साइटोप्लाज्म में क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया, तो उस प्रोसेस क्या बोलते हैं हम? एसिमिलेशन बोलते हैं। ठीक है भाई, आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि Amoeba कैसे कैसे फूड को अपनी बॉडी के अंदर लेता है, कैसे कैसे उसको पचाता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे चलता हूँ। ठीक है जी, यहाँ तक बता दिया। अच्छा, अब मैं आपको रियल डायग्राम दिखाता हूँ माइक्रोस्कोप में कैसा दिखता है ये बात। ठीक है, तो देखो भाई इस तरह से Amoeba की कोई शेप तो है नहीं, और ये यहाँ पे क्या फॉर्म कर रहा है, अगर मैं आपसे इनके नाम पूछूं तो ये क्या फॉर्म हो रहा है यहाँ पे, तो आपको बता देना है सर ये है सूडोपोडिया। क्या है ये? सूडोपोडिया है। ठीक है, सूडोपोडिया के बाद क्या हो रहा है, ये फूड वैक्यूल बन जा रहा है, सिंपल। ठीक है, हम्म, अच्छा, इसके बाद अब आगे चलते हैं स्लाइड में। अब मैं तो बताता हूँ nutrition Amoeba का तो मैंने तुम्हें बता दिया है, अब मैं तो बताता हूँ Paramoecium कैसे कैसे NUTRITION लेता है। तो देखिए भाई, Paramoecium की स्ट्रक्चर आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, इसकी बॉडी के ऊपर बहुत सारे क्या मिल रहे हैं, हेयर लाइक स्ट्रक्चर मिल रही है, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, सीलिया बोलते हैं। क्या मिल रहा है यहाँ पे? सीलिया मिल रहा है इसकी बॉडी पर। सीलिया क्या होता है? हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, अच्छा जी, अब होगा क्या, देखिए Amoeba का क्या केस था, वो तो बॉडी की किसी भी सरफेस से फूड को एब्जॉर्ब कर ले रहा था, जैसे कि मैंने आपको यहाँ दिखाया। देखो भाई, देखो ध्यान से, यहाँ पे ये बॉडी की किसी भी सरफेस से एब्जॉर्ब कर सकता है, यहाँ से भी कर सकता है, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, कोई एक प्रॉपर ओपनिंग नहीं है Amoeba के अंदर। जैसे हमारे शरीर में भी एक प्रॉपर ओपनिंग है जिसको हम माउथ बोलते हैं, जबकि इसके शरीर में ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है ना, इसके शरीर में अगर मैं Paramoecium की बात करूं तो यहाँ पर एक माउथ है, वेस्टिब्यूल बोला है जिसको, ठीक है, ये क्या है, इसका माउथ है। तो Paramoecium क्या करता है, इसके बॉडी सरफेस में यहाँ पड़ा है फूड, तो सीलिया की मदद से इसको मूव करता जाएगा, मूव करता जाएगा, करता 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 इस फूड को कहाँ पहुंचा देगा, माउथ तक पहुंचा देगा और अपने अंदर ले लेगा फिर इस फूड को। ठीक है, अगर यहाँ भी पड़ा है तो यहाँ से भी सीलिया की मदद से सीलिया क्या करा सकते हैं, सीलिया मूवमेंट कराते हैं। सीलिया क्या कराते हैं, मूवमेंट कराते हैं, मूवमेंट। अगर आपको याद हो नौवीं क्लास में आपने सीलियरी एपिथेलियम पढ़ा होगा, एक टिश्यू सीलियरी एपिथेलियम टिश्यू आपने पढ़ा होगा, वहां पे भी आपने ये देखा होगा कि इस एपिथेलियम टिश्यू के ऊपर क्या प्रेजेंट होते हैं, बहुत सारे सीलिया प्रेजेंट होते हैं। बस मैं आपको रिमाइंड करा रहा हूँ नाइन्थ क्लास का कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो इस सीलिया की मदद से क्या होता है, कोई भी चीज मूव कराई जाती है, कोई भी चीज क्या कराई जाती है, मूव कराई जाती है। एग्जाम्पल अगर आपको जानना है तो एग्जाम्पल में आप जान लीजिए, फीमेल के अंदर फेलोपियन ट्यूब जो होती है उसकी फेलोपियन ट्यूब, ठीक है ना, फेलोपियन ट्यूब, फेलोपियन ट्यूब में जो एग होता है फीमेल का एग, जो एग होता है वो एग खुद से मूव नहीं कर सकता है, लेकिन यहाँ पे सीलिया प्रेजेंट होते हैं फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, ठीक है। तो उसकी मदद से क्या होता है, ये एग आगे सरकाया जाता है। तो जैसे वहाँ मूवमेंट हो रही है ऐसे ही सेम मूवमेंट यहाँ हो रही है। यहाँ पर भी कोई फूड पार्टिकल अगर यहाँ पड़ा है तो सीलिया की मदद से उसको पहुँचाया जाएगा इस, सॉरी, इस वाली ओपनिंग तक, जिसको क्या बोलते हैं, वेस्टिब्यूल बोलते हैं, यहाँ तक पहुँचाया जाएगा। इसके बाद तो फिर वही प्रोसेस चलेगी, फूड को डाइजेस्ट किया जाएगा और डाइजेस्ट करने के बाद जो अनडाइजेस्टेड फूड है उसको शरीर से बाहर निकाल दिया जाएगा साइटोफाइज की मदद से, ठीक है। अनडाइजेस्टेड फूड को ऐसे निकाल दिया जाएगा। तो ये था Paramoecium कॉन्सेप्ट, इसके बारे में डिटेल में तो जानना नहीं था, NCERT कुछ लाइन है वो देख लीजिए। आ, आ, जो Paramoecium की जो शेप है वो एकदम डेफिनेट शेप है, जबकि Amoeba की शेप डेफिनेट नहीं होती है, ठीक है। Paramoecium के अंदर एक स्पेसिफिक स्पॉट होता है, ठीक है, जिसको मैंने वेस्टिब्यूल बोला है, माउथ इसको बोलते हैं, ठीक है ना, माउथ। हम्म, तो फूड को मूव कराया जाता है इस स्पॉट तक। स्पॉट को मैंने बताया अभी, माउथ बताया मैंने, ठीक है। माउथ तक मूव कराया जाएगा किसकी मदद से, मूवमेंट ऑफ सीलिया, सीलिया की मूवमेंट की वजह से, ठीक है ना, जो कि कहाँ प्रेजेंट होते हैं, इसकी पूरी बॉडी सरफेस पे होते हैं। ये लाइन भी NCERT की है, और NCERT को हल्के में ना लें, बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट NCERT में है, बस पढ़ाने वाला चाहिए, ठीक है जी। अभी इसी के साथ आपका ये लेक्चर ओवर हो जाता है। अगर कोई भी डाउट बचता है तो आप मुझे बता सकते हो, ठीक है। फिलहाल ये लेक्चर आपका ओवर हो चुका है, ठीक है। आपसे मिलता हूँ कल इसी चैनल पर, और धन्यवाद आप लोगों ने मेरे सब्सक्राइबर बढ़वाए हैं, धन्यवाद।